चलिए स्टूडेंट्स हम लोग question no 13 को सॉल्व करते हैं। देखिए question no 13 में क्या दिया है, यदि ए इज इक्वल टू में आव्यूह दिया है तो दर्शाइए कि A square minus five A plus seven I is equal to क्या है, ओ। ए हमारा क्या होता है, शून्य आव्यूह होता है। इसकी सहायता से ए इनवर्स ज्ञात कीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या दिखाएंगे, ए हमारा इक्वल है जीरो के, ओ के, और उसकी इसी की मदद से मैं ए इनवर्स भी निकाला। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए हमारे हमें क्या दिया है, हमें दिया है ए, तो लिख लीजिए A is equal to three one minus one two, हमें ए दिया है। चलिए अब हमें ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा, ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा, फाइव ए निकालना पड़ेगा और सेवन आई निकालना पड़ेगा, और सबको हम लोग वैल्यूज को इसमें रख के हल करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ए स्क्वायर निकालते हैं। तो ए स्क्वायर निकालने के लिए हमारा हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए ए इंटू ए कर देंगे तो हमें ए स्क्वायर मिल जाएगा। तो ए हमें दिया है, क्या दिया है, three one minus one two, into में करना क्या, three one minus one two. इसको हम लोग हल करते हैं। मल्टीप्लाई कर लीजिए, मल्टीप्लाई करिए, देखिए कैसे करेंगे, इस पंक्ति से इस कॉलम में, फिर इस पंक्ति से इस कॉलम में मल्टीप्लाई करिए। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा, नाइन, प्लस लिखिए, इस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा। अब इससे करना इसमें थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हो जाएगा, फिर इससे मैं इसमें करना थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री हो गया, वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू। अब इससे इसमें करना है तो माइनस वन को थ्री से मल्टीप्लाई करिए, माइनस थ्री प्लस चिन्ह यूज करिए, दो को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस दो हो जाएगा। फिर इससे इसमें करिए, माइनस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा, प्लस लिखिए, इस दो को दो से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, दो दूनी चार। चलिए इसको हम लोग हल कर लेते हैं। हल कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, नाइन और प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस नौ में से एक घटा देंगे क्या हो जाएगा, आठ, तीन दो क्या होगा, पाँच, माइनस तीन और प्लस माइनस हमारा माइनस हो जाएगा, माइनस तीन माइनस दो माइनस पाँच हो जाएगा। यहाँ पे देखिए चार प्लस चार है माइनस वन है तो प्लस थ्री हो जाएगा। तो इस तरीके से स्टूडेंट देखिए हमारे पास ए स्क्वायर आ गया। चलिए अब हम लोग फाइव ए निकाल लेते हैं। देखिए हमारा फाइव ए क्या हो जाएगा, जो हमारा आव्यूह ए है इस आव्यूह ए में हम लोग पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, पाँच से मल्टीप्लाई करिए, देखिए इसमें क्या हो जाएगा, पाँच से मल्टीप्लाई किया तो पाँच तीन पंद्रह, फिर पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच एक के पाँच, फिर पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस पाँच और पाँच दूनी दस, यानी कि आव्यूह के जितने एलिमेंट हैं सब में पाँच से मल्टीप्लाई हो जाएगा। चलिए अब हम लोग सेवन आई भी निकाल लेते हैं।
आई का मतलब हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है। अब आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमारा वन जीरो जीरो वन होता है, तो इसमें हमें सेवन से मल्टीप्लाई करना है तो क्या हो जाएगा, वन जीरो जीरो वन होता है, तो सात से मल्टीप्लाई करिए, सात से मल्टीप्लाई करिए। अब देखिए सेवन I equal to क्या हो जाएगा, सात से मल्टीप्लाई कर दिया हमने, यहाँ पे सात जीरो जीरो सात, कुछ इस तरीके से आ गया। चलिए अब हम लोग ए स्क्वायर फाइव ए और सेवन आई की वैल्यू यहाँ पे रखते हैं। तो लिखिए A square minus five A plus seven I is equal to, हमने किस साइड को लिया है, हमने लेफ्ट हैंड साइड को लिया है, और लेफ्ट हैंड साइड की मदद से अगर हमारा राइट हैंड साइड आ रहा है तो हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो चलिए वैल्यूज रखिए, ए स्क्वायर कितना है, ए स्क्वायर हमारा है eight five eight five minus five three minus five A कितना है, यहाँ पे फाइव ए है, लिख दीजिए पंद्रह पाँच माइनस पाँच दस। नेक्स्ट प्लस सेवन आई, जहाँ पे देखिए प्लस सेवन आई, तो राइट कर दीजिए प्लस सेवन आई का वैल्यू कितना है, सेवन जीरो जीरो सेवन। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए हल कर लेते हैं इसको, इसमें से इसको, इसमें से इसको क्या करेंगे, इसमें से इसको घटाना है, तो संगत अवयवों को हम लोग घटा लेते हैं। तो घटाइए संगत अवयवों को। देखिए इसका संगत अवयव ये है, इसका संगत ये है, तो इसके संगत अवयव में से इसके संग, इसके अवयव को घटाएंगे। घटाइए, आठ में से पंद्रह घटाइए, तो आठ में से पंद्रह घटाएंगे कितना हो जाएगा, माइनस सात। और देखिए पाँच माइनस पाँच कितना हो जाएगा, जीरो, माइनस पाँच है और ए माइनस अंदर चला जाएगा प्लस पाँच। देखिए कुछ इस तरीके से हो जाएगा, माइनस पाँच है ही, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे क्या है माइनस पाँच है। नेक्स्ट इसको इसमें देखिए थ्री माइनस टेन, फिर लिख दीजिए plus seven zero zero seven. अब देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे राइट करिए माइनस सात, अब इसको भी इसमें ऐड कर लेते हैं, इसको भी इसमें ऐड कर लेते हैं। देखिए माइनस सात, इसका संगत अवयव ये है, तो माइनस सात यहाँ पे हो जाएगा प्लस सात, इसका संगत अवयव ये है तो जीरो प्लस जीरो। देखिए माइनस पाँच है और ए माइनस पाँच माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी कि माइनस पाँच प्लस पाँच जीरो हो जाएगा, और जीरो में जीरो ऐड करेंगे जीरो हो जाएगा। फिर देखिए थ्री माइनस टेन तो माइनस सेवन होगा, और माइनस सेवन प्लस सेवन यहाँ पे लिख ही देते हैं माइनस सेवन प्लस सेवन।
माइनस सात प्लस सात जीरो हो गया, जीरो प्लस जीरो जीरो हो गया, और यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, तो हमारे पास ए क्या आ गया, देखिए ओ आ गया, जीरो मैट्रिक्स आ गई, शून्य आव्यूह आ गया। तो यहाँ से देखिए हमारा ए है क्या, हमने लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के सॉल्व किया, हमारे पास राइट हैंड साइड आ गया। तो ये हमारा क्या है, राइट हैंड साइड है, आर एच एस। तो हमारा जो एल एच एस है वो बराबर आ गया किसके, आर एच एस के। तो ए वाला पार्ट हमारा प्रूव हो गया। चलिए अब देखिए इसी की सहायता से ए हमें जो दिया है, हमें इसी की सहायता से ए इनवर्स निकालना है। तो चलिए अब हम लोग ए इनवर्स निकालते हैं। तो हमें दिया क्या है लिख लीजिए, A square minus five A plus seven I is equal to zero दिया है, ठीक है। जीरो आप भी हो तो जीरो हम लिख सकते हैं। अब हमें इसकी सहायता से ए इनवर्स निकालना है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए चलिए हम लोग इसमें ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ए इनवर्स से इसमें मल्टीप्लाई करिए, देखिए क्या हो जाएगा। ए हमारा ए स्क्वायर है, इसमें हमने ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया, माइनस ए फाइव ए है, इसको हमने ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया, फिर देखिए प्लस सेवन ए आई है और इसको भी हमने ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ पे हमारा जीरो हो गया। इस माइनस वाले को इस तरह भेज दीजिए, ए इनवर्स इंटू में ए स्क्वायर इंटू में A inverse plus seven I into में A inverse is equal to देखिए क्या हो जाएगा, इसको इस तरह भेजा हमने प्लस हो जाएगा। देखिए ए को ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आता है, ये बात आपको समझनी होगी। जैसे हमारे पास कोई आव्यूह ए है और इस आव्यूह को अगर हम इसके इनवर्स से यानी कि व्युत्क्रम से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स प्राप्त होती है, ये बात आपको समझना होगा। तो यहाँ से देखिए ए को हमने ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें हमें क्या मिलेगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिलेगा। और यहाँ पे माइनस फाइव था तो इस तरफ आएगा प्लस फाइव, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइव आई। अब यहाँ पे देखिए A square minus A inverse, A square minus A inverse, इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख देखिए, प्लस सेवन आई इंटू में A inverse is equal to five I. तो यहाँ से देखिए ए इनवर्स है ए, तो ए इनवर्स और ए का मल्टीप्लिकेशन हमारे पास क्या हो जाएगा, ए इंटू ए इनवर्स का मल्टीप्लिकेशन हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा। यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा A I plus seven into में आई इंटू में A inverse is equal to five I. तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग वैल्यूज रख देते हैं। यहाँ पे देखिए ए क्या है हमारा, हमारा आव्यूह ए क्या है, आप लोग ध्यान से देखिए, हमारा आव्यूह ए यही है three one minus one two. तो यहाँ पे राइट करिए थ्री वन माइनस वन और टू। तो यहाँ पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स इंटू में आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख दीजिए वन जीरो जीरो वन। फिर करना क्या है, plus seven identity matrix write करिए one zero zero one into में ए इनवर्स, इंटू में ए इनवर्स। अब इज इक्वल टू क्या हो जाएगा फाइव और इंटू में क्या हो जाएगा identity matrix one zero zero one. अब इसको हम लोग हल कर लेते हैं। हल करिए इसको तो क्या हो जाएगा, इसमें इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, इस पंक्ति से इस कॉलम में मल्टीप्लाई करिए तो हमने थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री हो गया, और इस वन को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा। फिर इससे इसमें मल्टीप्लाई करिए, थ्री को हमने जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो हो गया, वन को हमने वन से मल्टीप्लाई किया, वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो वन हो गया। फिर इससे इसमें मल्टीप्लाई करिए, माइनस वन को हमने माइनस वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस वन हो गया, और टू को हमने जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो हो गया। फिर इससे इसमें मल्टीप्लाई करना है तो माइनस वन को जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो हो गया। फिर प्लस लिखिए, टू को वन से मल्टीप्लाई किया तो टू हो गया, प्लस इसमें सेवन से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, सेवन से मल्टीप्लाई करिए, देखिए क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा seven zero zero seven into में A inverse is equal to, इसमें फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फाइव जीरो जीरो फाइव, कुछ इस तरीके से हमारे पास आ गया। चलिए इसको हल कर लेते हैं। क्या हो जाएगा, three one minus one two. अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, seven zero zero seven into में A inverse is equal to five zero zero five. अब यहाँ पे देखिए इसको हम लोग उस तरफ भेज देंगे, क्या हो जाएगा seven zero zero seven into में A inverse is equal to five zero zero five, और इसको हम इस तरफ भेज रहे हैं तो माइनस में हो जाएगा three one minus one two. इस तरीके से हुआ। हम लोग एकदम बेसिक मेथड से इसको सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखिए seven zero zero seven into में A inverse is equal to, संगत अवयवों को घटा लीजिए, तो घटाइए देखिए क्या हो जाएगा, फाइव में से हमने थ्री को घटाया टू हो गया, जीरो में से वन को घटाएंगे तो माइनस वन हो जाएगा, और जीरो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, जीरो करेंगे माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, और फाइव में से टू घटाएंगे तो थ्री हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स अब आप, आप लोग यहाँ पर देखिए ए आई है सेवन आई इंटू में ए इनवर्स फाइव आई, तो यहाँ पे आई, यहाँ पे आई, यहाँ पे आई, तो आई हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या बचा, ए प्लस सेवन इंटू में A inverse is equal to five, यही बचा हमारे पास। अब यहाँ से देखिए इस ए को हम लोग इस तरफ भेज देंगे, क्या हो जाएगा, seven into A inverse is equal to five minus में क्या हो जाएगा ए, जब ए प्लस यहाँ पे है तो इधर आएगा माइनस हो जाएगा, तो लिखिए फाइव माइनस ए, और ए का वैल्यू देखिए कितना है। तो अब स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पे देखिए ए आई राइट करिए, ए आई प्लस आई को जब हम लोग ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ए इनवर्स में हमारा कुछ आएगा। जब हम लोग ए इनवर्स को आई से, अभी आप लोग यही जानिए, जब हम लोग आइडेंटिटी मैट्रिक्स को, आइडेंटिटी मैट्रिक्स को ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, ए इनवर्स। क्या आता है, ए इनवर्स आता है, आप लोग यही समझिए। तो यहाँ पे हमारा ए आई हो गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा, seven times of A inverse is equal to five I. अब यहाँ से देखिए ए का वैल्यू हमारा क्या है, आप लोग देखिए ए का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू हमारा है थ्री, तो राइट कर दीजिए three one minus one two plus seven into में A inverse is equal to five of. अब हमारा जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है उसकी यहाँ पे वैल्यूज रख दीजिए वन जीरो जीरो वन, इस तरीके से हो गया। चलिए हम लोग इसको हल कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो लिखिए three one minus one two, इस तरीके से आएगा। और यहाँ पे देखिए मैट्रिक्स लिख दीजिए identity one zero zero one plus seven into में A inverse is equal to, इसमें पाँच, पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा पाँच जीरो जीरो पाँच, इस तरीके से हमारा आ गया। चलिए अब हम लोग इसको मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं।
मल्टीप्लाई करिए, देखिए क्या हो जाएगा। इसमें इससे मल्टीप्लाई करिए, इस पंक्ति से इस कॉलम में मल्टीप्लाई करिए, हमने थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री हो गया। फिर इस वन को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो। फिर इससे इसमें मल्टीप्लाई करिए, थ्री को हमने जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो आ गया। वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हो जाएगा। अब इससे इसमें मल्टीप्लाई करिए, माइनस वन को हमने वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस वन हो जाएगा। टू को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा। इससे इसमें मल्टीप्लाई करिए, वन को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू हो जाएगा। इस तरीके से हमारा हुआ। लिखिए plus seven times of A inverse is equal to five zero zero five. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसको हल कर लीजिए। थ्री वन माइनस वन टू हमारे पास ये हो गया plus seven times of A inverse is equal to five zero zero five. चलिए यहाँ से देखिए seven times of A inverse हमारा क्या हो जाएगा, इसको इस तरफ भेजेंगे, भेज दीजिए five zero zero five, plus है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस लिख दीजिए, three one minus one two. संगत अवयवों को आप घटा लीजिए, संगत अवयवों को घटाइए, देखिए क्या हो जाएगा। पाँच माइनस तीन करेंगे तो पाँच में से तीन घटाइए दो, जीरो में से एक घटाएंगे तो माइनस वन, और जीरो माइनस माइनस वन तो यहाँ पे प्लस वन हो जाएगा, पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या आ गया, चलिए देखते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो हमारा seven A inverse is equal to आ गया है, seven A inverse is equal to two minus one one three, two minus one one three. अब आप लोग यहाँ पर देखिए, अब A seven times of A inverse है तो ए इनवर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, इस सेवन को इस तरफ भेज दीजिए तो उधर गुणे के साथ इधर भाग के साथ हो जाएगा, two minus one one three. तो स्टूडेंट देखिए इस तरीके से हमारा ए इनवर्स क्या आ गया, ए इनवर्स हमारा आ गया है one upon seven two minus one one three. यही हमारा क्या हो गया, यही हमारा आंसर था। तो हमें यही निकालना था। हमें पहले क्या दिखाना था, हमें दिखाना था कि A square minus five A is equal to seven I is equal to zero, यानी कि शून्य अवयव, और इसी की मदद से हमें ए इनवर्स निकालना था। तो हमने स्टूडेंट्स इसकी मदद से ए इनवर्स निकाला तो ए इनवर्स हमारा ए आ गया। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.